अगर इस फेस्टिव आप मार्केट की मिठाई खाना नहीं चाहते तो घर पे बना के तैयार कीजिए ये हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा यमी लड्डू, जो कि बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। बिना गुड़, बिना चीनी, बिना आटा, बिना मैदा के बनकर ये लड्डू तैयार होती है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। और अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं तो ये लड्डू आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है। तो इस फेस्टिव आप भी ये बिना गुड़, बिना चीनी वाले लड्डू बना के तैयार कीजिए, जो बहुत ही शानदार बनती है, बहुत ज़्यादा हेल्दी है और इसे आप गिल्ट फ्री होकर खा सकते हैं। तो चलिए फिर देख लेते हैं कि इस लड्डू को मैंने कैसे बनाकर तैयार किया। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले कुकटॉप पे रख देंगे एक पैन और यहाँ पे हम फ्लेम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पे जब हमारा पैन अच्छे से गर्म हो जाए तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे makhana. तो ये लगभग 250 ग्राम के करीब makhana है और इसे हम रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने के लिए मैंने कोई भी घी या ऑयल का यूज़ नहीं किया है। आप चाहें तो यहाँ पे घी का इस्तेमाल कर सकते हैं, मतलब कि एक से दो बड़े चम्मच के करीब घी में इसे अच्छे से रोस्ट कर सकते हो आप, जिससे कि आपके मखाने जो हैं उसके अंदर अच्छा सा मॉइस्चर आ जाए। तो सबसे पहले मैंने बिना घी बिना ऑयल के इसे रोस्ट किया है। तो अगर आप हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से बना रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप बिना घी बिना ऑयल के भी बना करके तैयार कर सकते हैं। और अगर आप फेस्टिवल में बना के तैयार कर रहे हैं तो आप यहाँ पे एक से दो बड़े चम्मच के करीब घी ऐड कीजिए और उस घी में अपने मखानों को अच्छे से ड्राई रोस्ट कीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने मखानों को ले लिया है और इसे मीडियम फ्लेम पे धीरे-धीरे रोस्ट करेंगे ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर है, मखानों के अंदर जो मॉइस्चर है वो बिल्कुल अच्छे से सूख जाने चाहिए। क्योंकि ये जो रेसिपी बन रही है ना, इसे आप दो से तीन महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, प्रिजर्व करके रख सकते हैं। इसे ये दो से तीन महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होते और खाने में बहुत ही शानदार लगते हैं। इसे आप एयर टाइट डब्बे के अंदर स्टोर करके बिल्कुल फ्रिज के बाहर रखें और आप इसे रोज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। दो से तीन महीने तक बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे। तो ये देखिए चार से पाँच मिनट लगेंगे और आपके जो मखाने हैं वो इस तरीके से क्रैक होने लगे। तो समझ लीजिए कि आपके मखाने जो हैं वो बिल्कुल परफेक्ट तरीके से रोस्ट हो चुके हैं। अब मखानों को बाहर निकाल लेंगे और उसके बाद इसे अच्छे से ठंडा करेंगे। चलिए अब सेम पैन को रख दीजिए कुकटॉप के ऊपर। उसमें मैंने दो से तीन बड़े चम्मच के करीब घी ऐड किया है, क्योंकि हम बना रहे हैं इंडियन मिठाई जो कि घी के बिना अधूरी है। तो यहाँ मैंने दो से तीन बड़े चम्मच के करीब घी ऐड किया है और जब हमारा घी बिल्कुल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें अपने पसंद के नट्स ऐड कर दीजिए। मैंने यहाँ पे बादाम ऐड कर दिए हैं, काजू ऐड कर दिए हैं और कुछ नारियल के फ्लेक्स ऐड कर दिए हैं। अब इन सबको मैं तीन से चार मिनट तक बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से रोस्ट करूँगी, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि नट्स जो हैं वो बहुत जल्दी बर्न होने लगते हैं। तो हमें इन नट्स को बिल्कुल बर्न नहीं होने देना है, इसलिए फ्लेम यहाँ पे लो रखना है। केवल हमें इनका मॉइस्चर ख़त्म करना है ताकि हम इसे प्रिजर्व करके रख सकें। मतलब इस रेसिपी के अंदर मॉइस्चर फ्री चीज़ों का ही इस्तेमाल करेंगे ताकि हमारी जो ये रेसिपी है वो लंबे समय तक हम उसे स्टोर करके रख सकें। तो कुल मिलाकर के तीन से चार मिनट लगेंगे और जितने नट्स हमने लिए हैं वो सारे अच्छे से ड्राई रोस्ट हो जाएँगे। जब ये अच्छे से गोल्डन हो जाएँ तो आप इसे बाहर निकाल लीजिए, घी से बाहर निकाल लीजिए और सारे जो हमने नट्स को रोस्ट किए हैं इसे बिल्कुल अच्छे से ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद ही इसे हम अपने रेसिपी के अंदर यूज़ करेंगे। तो बस इन नट्स को बिल्कुल अच्छे से ठंडा करें। चलिए ये देखिए हमारे जो ढेर सारे घी हैं वो अभी भी पैन के अंदर बचे हुए हैं। तो इसके अंदर हम अच्छे से अब रोस्ट करने वाले हैं अपने सीड्स को। जी हाँ, इस रेसिपी के अंदर हम ढेर सारे सीड्स का भी इस्तेमाल करने वाले हैं, जैसे पंपकिन सीड्स, खरबूजे की गिरी और साथ में हम ऐड करेंगे मगज़ की गिरी। इन सारी चीज़ों का इस्तेमाल इस रेसिपी के अंदर करेंगे क्योंकि इन सीड्स का इस्तेमाल करने से ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। जैसे pumpkin seeds are a rich source of protein, vitamins and ये हमारे लिए इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये एंटीऑक्सीडेंट हैं एंड हमारे लिए सीड्स बेहद ज़रूरी है। तो इसके फ़ायदे, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं हमारे लिए। तो इन सीड्स का इस्तेमाल भी हम इस रेसिपी के अंदर करेंगे। बचे हुए ऑयल के अंदर हम सीड्स को डालेंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पे इन सीड्स को हमें तीन से चार मिनट तक अच्छे से कुक कर लेना है। और साथ में जब दो से तीन मिनट हो जाए उसके बाद यहाँ पे हम ऐड कर देंगे किशमिश। किशमिश भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, लेकिन अगर आपने किशमिश को स्टार्टिंग में ऐड कर दिया तो ये बहुत जल्दी बर्न होने लगते हैं, जलने लगते हैं। तो आप किशमिश का इस्तेमाल दो से तीन मिनट के बाद सीड्स के साथ करें और इसे भी हम इस रेसिपी के अंदर यूज़ करेंगे। इसके अलावा भी जो भी आपको नट्स पसंद है वो आप इस रेसिपी के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। सारे नट्स के अलग-अलग फ़ायदे और हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इन सारे, ये देखिए, इन सारे सीड्स को अच्छे से फ्राई कर लीजिए और उसके बाद सीड्स को बिल्कुल अच्छे से ठंडा कीजिए। बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स को भी बिल्कुल अच्छे से ठंडा कर लीजिए। मेक श्योर कि सारी चीज़ें बिल्कुल ठंडी होनी चाहिए। उसके बाद आप उसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करिए और सारी चीज़ों को हम कोसले ग्राइंड कर लेंगे। जी हाँ, इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट हमें नहीं बनाना, इन्हें कोसले ग्राइंड करना है। तो सबसे पहले मैंने ये नट्स ले लिए हैं और इसे बिल्कुल कोसले ग्राइंड करूँगी मैं।
मतलब ये सारे नट्स जो हैं वो थोड़े दरदरे होने चाहिए ताकि जब आप इस रेसिपी के अंदर इसे आप खाएँगे ना तो ये खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे। बिल्कुल पाउडर फॉर्म में नहीं होनी चाहिए, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो बस नट्स को अच्छे से कोर्सली ग्राइंड कर लीजिए, साथ में मखानों को भी हमें कोर्सली ग्राइंड करना है और जितने हमने सीड्स का इस्तेमाल किया उन्हें भी बिल्कुल अच्छे से ठंडा करके और उन्हें भी हमें कोर्सली ग्राइंड करना है। तो ये देखिए, हमने सारे नट्स को कोर्सली ग्राइंड कर लिया है। दो से तीन बैचेज़ में इन्हें अच्छे से ग्राइंड कीजिए। और ये देखिए हमारे नट्स जो हैं वो ग्राइंड है, मतलब कि थोड़े टूटे से भी हैं, थोड़े पाउडर पाउडर फॉर्म में भी हैं। तो बस इसी तरीके से हमें चाहिए नट्स और इसी तरीके से हमें makhana भी चाहिए और सेम इसी तरीके से हमें सारे सीड्स भी चाहिए। बिल्कुल पाउडर फॉर्म में नहीं होने चाहिए, इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। तो ये देखिए मैंने सारे नट्स, सारे मखाने और सारे सीड्स को बिल्कुल अच्छे से कोर्सली ग्राइंड कर लिया है। बस मेक श्योर कर लें कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से ठंडी होनी चाहिए। ठंडे होने के बाद ही इसका फ़ाइन पेस्ट बनाएँ, नहीं तो इसके अंदर मॉइस्चर आ जाएगा और आपकी रेसिपी को आप लंबे समय तक प्रिजर्व करके नहीं रख पाएँगे। मैंने इस तरीके से ग्राइंड करके इकट्ठा कर लिया है। अब यहाँ मिठास के लिए आप चाहें तो गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और अगर आप हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बना रहे हैं तो आप यहाँ पे शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बना रहे हैं तो आप यहाँ पे शुगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं उसे कैरेमलाइज़ करके, या फिर गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं उसे कैरेमलाइज़ करके। मैं यहाँ पे हेल्दी वर्जन बना के तैयार कर रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे डेट्स लिए हैं, उसके बीज को रिमूव करके और इस तरीके से इसे मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब मैंने मिठास के लिए यहाँ पे डेट्स का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो यहाँ पे अगर चीनी या फिर गुड़ नहीं मिलाना चाहते तो आप यहाँ पे हनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर डेट्स सिरप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे डेट्स का इस्तेमाल किया है। डेट्स को बिल्कुल अच्छे से इस तरीके से फाइन कर लिया मैंने। यहाँ पे बिल्कुल मैंने कोई दूध या पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। आप भी जब भी डेट्स को ग्राइंड करें तो उसमें कोई दूध या पानी का इस्तेमाल ना करें, नहीं तो इसकी शेल्फ़ लाइफ बहुत कम हो जाएगी, वो दो से तीन दिन तक में ख़राब होने लगेंगे। तो आप यहाँ पे कोई दूध या पानी का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, क्योंकि डेट्स के अंदर मॉइस्चर होती है और इसकी वजह से ये अपने आप आपको ग्राइंड करने में आसानी होगी। अब हम बना के तैयार कर रहे हैं इंडियन मिठाई, इंडियन लड्डू। तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे तीन से चार बड़े चम्मच के करीब देसी घी, ताकि जो हमारी मिठाई है उसके अंदर से एक इंडियन फ्लेवर आना शुरू हो जाए। तो मैंने यहाँ दो से तीन चम्मच के करीब घी ऐड कर दिया है। अगर आप बिल्कुल हेल्दी बनाना चाहते हैं, घी का भी इस्तेमाल नहीं करना चाहते, तो आप घी को भी स्किप कर सकते हैं। अगर आप किसी फेस्टिव सीज़न में बना रहे हैं तो आप यहाँ पे तीन से चार बड़े चम्मच के करीब घी ऐड कीजिए। अब सबको अपने हाथों से अच्छे से मिक्स कीजिए, अच्छे से मिलाइए, ताकि जितने इंग्रेडिएंट्स हमने ऐड किए हैं उन सब के अंदर डेट्स की मिठास चली जाए। तो बिल्कुल अच्छे से इसे हाथों से मिलाना है और जब इसे आप अच्छे से मिला लेंगे तो इसको बाइंड करने में बहुत ही आसानी होगी कि डेट्स के अंदर एक मॉइस्चर होता है, एक चिपचिपा सा होता है, जिससे कि हमारे लड्डू बनने में बहुत ही आसानी होगी। तो देखा आपने, मैंने ना यहाँ पे शुगर का इस्तेमाल किया है, ना ही गुड़ का इस्तेमाल किया, ना ही किसी तरीके की मैदा, बेसन या फिर सूजी का इस्तेमाल किया है। बिना मैदा, बिना बेसन, बिना सूजी और बिना बिना शुगर के मैंने बना के तैयार किया ये हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लड्डू। तो फेस्टिव सीज़न में आप इस लड्डू को बनाइए और बिल्कुल गिल्ट फ्री हो के आप इसे खा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा हेल्दी है और आप चाहें तो विंटर में इसे बना के आप दो से तीन महीने तक स्टोर कर सकते हैं और इसे आप रेगुलर खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्दी है, बहुत ही ज़्यादा यमी लगते हैं खाने में और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होते हैं। तो इस तरीके से आप भी चाहें तो इस फेस्टिव में इसे बना करके तैयार करें और अगर आप इसे विंटर में बना रहे हैं तो इसके अंदर आप थोड़े से गोंद का इस्तेमाल कर सकते हैं फ्राई करके। आई होप आपको ये हेल्दी मखाने एंड डेट्स के लड्डू की रेसिपी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और रोज़ ऐसी वीडियो पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए take care and bye bye.